Hello friends, welcome to the Green Piston. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं KTM Duke 200 और Jawa 42 Bobber के बारे में। ये एक कंपैरिजन वीडियो होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि इन दोनों में से कौन सी बाइक ज़्यादा बेहतर है। अगर आप इन फ्यूचर इन दोनों में से किसी एक बाइक को परचेज़ करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इन दोनों ही बाइक के लुक्स को लेकर। लुक्स की अगर बात की जाए तो यहाँ आपको दोनों ही बाइक स्टनिंग लुक के साथ में नज़र आने वाली है। दोनों ही बाइक का जो डिज़ाइन है वो आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर दिखाई देगा। अगर हम लोग बात करते हैं duke 200 के लुक को लेकर तो यहाँ आपको एक प्रॉपर नेकेड बाइक नज़र आएगी। इस बाइक का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव एंड शार्प आपको दिखाई देगा एंड ये बाइक एकदम मॉडर्न लुक के साथ में आपको मिलने वाली है। वहीं Jawa 42 Bobber की अगर बात की जाए तो यहाँ आपको एक प्रॉपर बॉबर मशीन दिखाई देगी। इस बाइक का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक है एंड इस बाइक का जो रोड प्रेजेंस है वो एकदम यूनिक आपको दिखाई देगा। ये बाइक आपको रेट्रो स्टाइल के साथ में मिलने वाली है। यह लुक के मामले में अगर इन दोनों में से किसी एक बाइक को चूज़ करना हो तो ये एक मुश्किल काम है। वैसे भी जो लुक्स हैं वो सब्जेक्टिव होते हैं, ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन कि किसको कौन सी बाइक ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप कमेंट सेक्शन में ये बता सकते हैं कि आपको इन दोनों ही बाइक में से लुक किस बाइक का ज़्यादा बेहतर लगता है। अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के engine को लेकर। Jawa 42 Bobber के अंदर आपको दिखाई देगा 334 सीसी का single cylinder liquid cooled engine जो कि प्रोड्यूस करता है 29.9 पीएस की पावर एंड 32.7 एनएम का टॉर्क। ये engine आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में मिलने वाला है। वहीं duke 200 के अंदर आपको दिखाई देगा 199 सीसी का single cylinder liquid cooled engine जो कि प्रोड्यूस करता है 25 पीएस की पावर एंड 19.3 एनएम का टॉर्क। ये engine भी आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में मिलने वाला है। यहाँ अगर आप पावर फिगर की तरफ ध्यान देंगे तो आपको दोनों ही बाइक के बीच में डिफरेंस नजर आएगा। 42 Bobber में आपको duke 200 के compare में मोर देन 4 पीएस की पावर ज़्यादा दिखाई देगी। साथ ही अगर हम लोग टॉर्क को लेकर बात करें तो आपको मोर देन 13 एनएम का टॉर्क भी यहाँ ज़्यादा मिलने वाला है। अगर आप इन दोनों ही बाइक को टेस्ट राइड करते हैं तो मैं ये बता देता हूँ कि आपको दोनों ही बाइक का जो पिकअप है वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही नज़र आने वाला है। साथ ही अगर हम लोग टॉप स्पीड को लेकर बात करें तो दोनों ही बाइक आपको 140 प्लस के एम पी एच की स्पीड प्रोवाइड करने वाली है, यानी कि पावर फिगर में ज़रूर यहाँ पर आपको फ़र्क दिखाई देगा। लेकिन अगर हम लोग पिकअप एंड टॉप स्पीड की बात करते हैं तो दोनों ही बाइक आपको ऑलमोस्ट सिमिलर परफॉर्म ही करते हुए यहाँ पर दिखाई देंगी। अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के वेट को लेकर। Jawa 42 Bobber के अंदर आपको मिलने वाला है 185 किलोग्राम का वेट, वहीं duke 200 आपको दिखाई देगी 159 किलोग्राम वेट के साथ में, यानी यहाँ आपको दोनों ही बाइक के बीच में 26 किलोग्राम वेट का डिफरेंस दिखाई देगा।
अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के ग्राउंड क्लियरेंस को लेकर। duke 200 के अंदर आपको दिखाई देगा 155 mm का ग्राउंड क्लियरेंस, वहीं jawa 42 Bobber आपको दिखाई देगी अप्रॉक्सीमेटली 145 mm ग्राउंड क्लियरेंस के साथ में। अगर हम लोग इंडियन रोड कंडीशन के हिसाब से देखते हैं तो आपको दोनों ही बाइक का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो कहीं ना कहीं लो दिखाई देगा। बात अगर duke 200 को लेकर की जाए तो अगर आप इस बाइक को सोलो राइड करते हैं तो ग्राउंड क्लियरेंस की तरफ से आपको परेशानियां नहीं फेस करनी पड़ेंगी, लेकिन अगर आप इस बाइक को पिलियन के साथ में राइड करते हैं तो ये बाइक नीचे हिट होकर स्क्रैच होकर आपको परेशान करने वाली है। मोस्ट ऑफ the time आपको ये जो परेशानी है वो किसी हाई बम्प को क्रॉस करते हुए फेस करनी पड़ेगी। वहीं 42 Bobber की अगर बात की जाए तो इस बाइक का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा लो है, जिसकी वजह से ये बाइक आपको ख़राब रोड कंडीशन में हिट होकर स्क्रैच होकर आपको परेशान करने वाली है। यह दोनों ही बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस लो है, लेकिन अगर इन दोनों में से किसी एक बाइक को चूज करना हो तो आपको ग्राउंड क्लियरेंस के फील्ड में duke 200 एक ज़्यादा बेहतर बाइक नजर आने वाली है 42 Bobber के compare में। अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के सीट हाइट को लेकर। duke 200 के अंदर आपको मिलने वाली है 822 mm की सीट हाइट, वहीं 42 Bobber में आपको दिखाई देगी 740 mm की सीट हाइट। मैं ये बता देता हूं कि अगर आपकी हाइट 5'5 के अराउंड है तो आप आराम से इन दोनों ही बाइक को राइड कर सकते हैं। सीट हाइट की तरफ से आपको कोई इशू फेस नहीं करना पड़ेगा। इवन अगर आपकी हाइट 5'2 के अराउंड भी है तो आप आराम से 42 Bobber को राइड कर सकते हैं, क्योंकि इस बाइक की जो सीट है वो काफ़ी लो साइड पर है। अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के फ्यूल टैंक कैपेसिटी को लेकर। jawa 42 Bobber के अंदर आपको दिखाई देगा 12.5 लीटर का फ्यूल टैंक, वहीं duke 200 आपको मिलने वाली है 13.4 लीटर फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ। साथ ही अगर हम लोग यहाँ पर माइलेज फील्ड की तरफ ध्यान दें तो आपको दोनों ही बाइक अप्रॉक्सीमेटली 30 से 32 के एम पी एल के बीच में माइलेज प्रोवाइड करने वाली है, यानी माइलेज के फील्ड में दोनों ही बाइक आपको सिमिलर परफॉर्म करते हुए यहाँ पर दिखाई देंगी। अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के सस्पेंशन सेटअप को लेकर। 42 Bobber में आपको फ्रंट में दिखाई देगा simple telescopic 35 mm fork and rear में आपको मिलने वाला है मोनो शॉक सस्पेंशन। वहीं duke 200 में आपको फ्रंट में दिखाई देगा 43 mm upside down fork and rear में आपको नजर आएगा मोनो शॉक सस्पेंशन। यहाँ अगर हम लोग सस्पेंशन की फील को लेकर बात करें, सस्पेंशन की परफॉर्मेंस को लेकर अगर बात की जाए तो आपको duke 200 softer suspension setup के साथ में मिलने वाली है, जिसकी वजह से अगर आप इस बाइक को बैड रोड पैचेस पर राइड करेंगे, खराब रोड कंडीशन में राइड करेंगे, तो ये बाइक आपको गड्ढों को, पोटहोल्स वगैरह को काफ़ी अच्छी तरीके से मनूवर करते हुए दिखाई देगी। यानी कि duke 200 को राइड करते हुए आपको जो जर्क हैं, जो झटके हैं, उन्हें अपनी बॉडी के ऊपर फेस नहीं करना पड़ेगा। वहीं jawa 42 Bobber का जो सस्पेंशन सेटअप है वो स्टिफर साइड पर है, जिसकी वजह से अगर आपको ख़राब रोड कंडीशन में राइड करना पड़ेगा तो जो जर्क हैं, जो झटके हैं, उन्हें आपको अपनी बॉडी के ऊपर फेस करना पड़ सकता है। यानी सस्पेंशन के मामले में यहाँ अगर किसी बाइक को चूज़ करना हो तो duke 200 आपको jawa 42 Bobber के compare में एक ज़्यादा बेहतर बाइक यहाँ पर मिलने वाली है।
अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के ब्रेकिंग सेटअप को लेकर। दोनों ही बाइक डुअल चैनल एबीएस के साथ में यहाँ आपको नजर आएंगी। बात अगर ब्रेक साइज को लेकर की जाए तो आपको 42 Bobber में फ्रंट में दिखाई देगा 280 mm का डिस्क ब्रेक एंड रियर में आपको नजर आने वाला है 240 mm का डिस्क ब्रेक। वहीं duke 200 में आपको फ्रंट में दिखाई देगा 300 mm का डिस्क ब्रेक एंड रियर में आपको मिलने वाला है 230 mm का डिस्क ब्रेक। यहाँ अगर हम लोग ब्रेकिंग बाइट को लेकर बात करें, ब्रेकिंग परफॉर्मेंस को लेकर अगर बात की जाए तो आपको duke 200 का जो ब्रेकिंग बाइट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा नज़र आएगा। ये बाइक आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस प्रोवाइड करने वाली है। इवन ऑन हाई स्पीड आपको अपना कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना पड़ेगा duke 200 को राइड करते हुए। वहीं jawa 42 Bobber के जो ब्रेक्स हैं वो आपको ठीक ठाक ही काम करते हुए नज़र आने वाले हैं। यानी कि अगर jawa 42 Bobber के अंदर ज़्यादा बेहतर ब्रेकिंग सिस्टम दे तो ज़्यादा सही रहेगा। यहाँ पर मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत बेकार काम करते हैं, मैं ये भी नहीं कहूँगा बहुत अच्छा काम करते हैं, ठीक ठाक है, काम चलाऊ ही मैं कहूँगा कि जो ब्रेक्स हैं यहाँ ब्रेकिंग बाइट के ऊपर jawa को ज़रूर ध्यान देना चाहिए। यानी ब्रेकिंग फील्ड में आपको KTM Duke 200 एक ज़्यादा बेहतर बाइक यहाँ पर मिलने वाली है। अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के टायर्स को लेकर। jawa 42 Bobber में आपको फ्रंट में दिखाई देगा 100 बाई 90 का 18 इंच का टायर एंड रियर में आपको मिलने वाला है 140 बाई 70 का 17 इंच का टायर। वहीं duke 200 में आपको फ्रंट में दिखाई देगा 110 बाई 70 का 17 इंच का टायर एंड रियर में आपको नजर आने वाला है 150 बाई 60 का 17 इंच का टायर। यहाँ अगर आप टायर साइजेस की तरफ ध्यान देंगे तो आपको फ्रंट एंड रियर दोनों ही जगह duke 200 में ज़्यादा वाइड टायर मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं इन दोनों ही बाइक के प्राइजेस को लेकर। duke 200 के लिए आपको पे करने होंगे 1.97 लाख रुपीस, वहीं jawa 42 Bobber के लिए आपको पे करने होंगे 2.15 लाख रुपीस से लेकर 2.26 लाख रुपीस तक। यह जितने भी प्राइजेस मैंने बताए हैं ये एक्स शोरूम बताए हैं एंड राउंड फिगर में बताए हैं। यहाँ अगर आप प्राइजेस की तरफ ध्यान देंगे तो आपको अप्रॉक्सीमेटली 26,000 रुपीज़ ज़्यादा पे करने पड़ेंगे jawa 42 Bobber को बाय करने के लिए duke 200 के compare में। अब बात करते हैं इस वीडियो के कंक्लूजन के बारे में कि आपके लिए कौन सी बाइक ज़्यादा बेहतर रहेगी, आपको कौन सी बाइक परचेज करनी चाहिए। तो मैं ये बता देता हूँ कि अगर आपको एक प्रॉपर नेकेड मशीन को राइड करना है, अगर आप ज़्यादा बेहतर ग्राउंड क्लियरेंस के साथ में बाइक को राइड करना चाहते हैं, अगर आप अपनी बाइक के अंदर ज़्यादा बेहतर सस्पेंशन सेटअप चाहते हैं, आपको अपनी बाइक के अंदर अपसाइड डाउन फॉर्क जैसे फीचर्स को यूज़ करना है, साथ ही आपको अपनी बाइक के अंदर ज़्यादा बेहतर ब्रेकिंग सिस्टम चाहिए एंड आपके लिए बाइक का बजट भी मैटर करता है, तो फिर मैं ये कहूँगा KTM Duke 200 आपके लिए हो सकती है। वहीं अगर आपको एक यूनिक स्टाइल बाइक को राइड करना है, अगर आप एक रेट्रो स्टाइल बाइक को राइड करना चाहते हैं, आप most of the time good road condition में ही राइड करते हैं। जो लो ग्राउंड क्लियरेंस है आप उसके साथ में मैनेज कर सकते हैं। स्टिफर सस्पेंशन सेटअप आपके लिए प्रॉब्लम नहीं है एंड साथ ही बाइक का बजट आपके लिए मैटर नहीं करता है, तो फिर मैं ये कहूँगा कि jawa 42 Bobber आपके लिए हो सकती है। वीडियो क्लास में मैं एक चीज़ मेंशन कर देता हूँ कि अगर आप इन दोनों में से किसी भी बाइक को परचेस करना चाहते हैं तो उसको एक बार टेस्ट राइड करके ज़रूर देखें। साथ ही अगर आप jawa 42 Bobber या फिर duke 200 का दूसरी बाइक के साथ में कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो आपको इसी चैनल के ऊपर वो वीडियोस दिखाई दे जाएंगे। हो सका तो मैं आई बटन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां जाकर वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही आपके लिए इन दोनों में से कौन सी बाइक आपकी फर्स्ट चॉइस होने वाली है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और चीज़ के बारे में बात करते हुए।